दो जियाई बहुनत से भी दो हजार चोविश में सरकार बढ़ने जा रही है और विहार में हमने तई किया है कि हम कम से कम हम तो चालीशों पर दावा ठोक रहे हैं और चालीशों पर हम जीतने का भरोसा भी है लेकिन हमारा मिशन है अ now 36 से सकती तो वी Detailsित रूप से जितने जा रहे हैं आज के समिक्षा के अनुपर चालीशों पर्टने का भी हमारी तैयारी है जो लोग आज अपने आपको नेता के रूप में, आज अभिपक्स की एकता के रूप में लोगों को सवेटने का प्रियास कर रहे हैं, इस सब लोगों के मोपन वो तमाचा लगेगा जब देश की जनता जोहजार चोविश में और बिहार की जनता, नरंद भाय भोधी जी को प मिश्वास है, जावर तिकती रही है, उस एक रुपता से ही पार्टी को आगे बढ़ाएं, सभी बुजर्ग जो भी हमारे पार्टी के रहिष्ट नेता, पहले बर्तमान, बादवें, जबी हैं, सब का सम्मान करते हुए, पार्टी के काजिकरताओं का सम्मान, जमिनी अस्त पर ये होता रहे, तो पार्टी भागलपूर में निस्चित रूप से फिर हम लोगसवा जीतेंगे, हमारा और लोगसवा के साथ-साथ, हमने जो तई किया है, कि नरंद भाए बोधी जी, पार्टी के, जो जन्होंने पूरे देश में और दुनियां, पार्टी का और पार्मित किया है, ऐसे प्रधानमंती जुन्हों देश की शुरक्षा, देश के विकास के लिए जो समर्पित है, उनके देश के अंदर, देश की जन्ता के आसिरवात से, विकास को, शुरक्षा को, देश की संस्क्रती और शभ्यता को फिर से बोहर मारेगी, बोहर से निर्द भाई मोझी जी के दित्त में, दो जियाई बहुनत से भी दोहजार जोविश में सरकार बढ़ने जा रही है, और विहार में हमने तई किया है, कि हम कम से कम, हम तो चालीशों पर दावा ठोक रहे हैं, और चालीशों पर हम जीतने का भरूसा भी है, लेकिन हमारा म मारने का भी हमारी तैयारी है, और चालीशों पर चलाव माद सकते हैं, और जितने लोग हैं, इस वो पोधे करके गिरेंगे, जो लोग आज अपने आपको नेता के रूप में, आज अभिपक्स की एकता के रूप में लोगों को सवेटने का प्रयास कर रहे हैं, इस सब मोधी जी को प्रशंद कर रहे हैं, करेंगे, ऐसा हमारा विश्वास है.